अक्सर डायबिटीज़ के पेशेंट्स को ये सलाह दी जाती है कि उनको जो fruits है उसका सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि fruits के अंदर जो ग्लूकोज़ है, फ्रक्टोज़ है, वो ज़्यादा मात्रा में होता है, वो मीठे होते हैं, जिसके वजह से fruits consume करने से बॉडी के अंदर शुगर लेवल स्पाइक अप कर जाते हैं। हालांकि ये पूरे तरीके से बात गलत भी नहीं है, बहुत सारे जो fruits हैं उनका तासीर बहुत ही ऐसा होता है कि नेचर से ही वो बहुत ज़्यादा मीठे होते हैं और अगर आप fruits consume करेंगे तो आपके शुगर लेवल स्पाइक कर सकते हैं। लेकिन डायबिटीज़ के पेशेंट्स के लिए हमारे पास एक ऐसा फ्रूट भी अवेलेबल है जिसको अगर वो कंज्यूम करें तो ना ही वो उनके ब्लड शुगर लेवल को स्पाइक करेगा, इनफैक्ट अगर आपके शुगर लेवल्स बहुत ज़्यादा हायर साइड पे रहते हैं तो उसको वो लोअर डाउन करने में भी हेल्प करेगा। नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Priyanka Singh स्वागत करती हूँ आप सभी का। और आज जिस फ्रूट के बारे में हम बात करने वाले हैं वो है berries. Berries से अगर आप समझते हैं तो जैसे कि जामुन है, स्ट्रॉबेरी है, blackberries हैं, blueberries हैं, ये सभी berries को अगर आप कंज्यूम करते हैं तो ये आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट कर सकती हैं। तो पहले हम डिस्कस करेंगे कि berries के क्या-क्या फ़ायदे हैं डायबिटीज़ के पेशेंट्स में, और बाद में हम ये डिस्कस करेंगे कि आपको कितनी berries अपने डाइट में कंज्यूम करनी चाहिए और किस तरीके से कंज्यूम करनी चाहिए ताकि वो आपको नुकसान ना करे और आपको बेनिफिट करे और आपके शुगर लेवल्स को भी कंट्रोल करें। सबसे पहला जो बेनिफिट है berries का वो ये है कि उनका बहुत ही लो glycemic index होता है, यानी कि ग्लाइसेमिक स्केल में जो berries हैं वो कहीं ना कहीं लेस देन 40 स्कोर करती हैं। लेस देन 40 जो भी फूड आइटम स्कोर करते हैं वो ऐसे फूड आइटम्स होते हैं जिनको अगर आप कंज्यूम करें तो वो आपके बॉडी के अंदर शुगर लेवल को एकदम से स्पाइक अप नहीं करेंगे और धीरे-धीरे आपके बॉडी के अंदर जो ग्लूकोज है वो बढ़ेगा, जिससे कि मतलब ये है अचानक से आपके बॉडी में शुगर लेवल स्पाइक नहीं होंगे अगर आप berries consume करते हैं तो। दूसरा जो इसका बहुत अच्छा बेनिफिट है हमारे पास वो ये है कि इसके अंदर बहुत ज़्यादा एंटीऑक्सीडेंट्स पाए जाते हैं। एक जो मेजर एंटीऑक्सीडेंट berries में प्रेजेंट होता है वो है एंथोसायनिन। एंथोसायनिन के अलावा फ्लेवेनॉल्स भी इसमें प्रेजेंट होते हैं। एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी ज़्यादा होने की वजह से ये हमारे बॉडी के अंदर ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को कम करते हैं, जिसके वजह से आप डायबिटीज़ से होने वाली बहुत सारी कॉम्प्लिकेशन से बच सकते हैं, जैसे कि diabetic nephropathy, diabetic neuropathy, diabetic retinopathy. Third जो बेनिफिट हमें berries का देखने को मिलता है वो ये है कि वो आपके वेट मैनेजमेंट में भी बहुत ज़्यादा हेल्प करती हैं, यानी कि उनका जो अंदर कैलोरीज है वो बहुत कम होती हैं, वो एकदम से आपके बॉडी के अंदर शुगर लेवल भी स्पाइक नहीं करेंगी और कैलोरीज कम होने की वजह से आपका जो वेट है वो मेंटेन रहता है अगर आप मॉडरेशन के अंदर berries को कंज्यूम करते हैं। और अगर आप अपना वेट मैनेज रखते हैं तो आप लोग जानते ही हैं कि डायबिटीज़ के पेशेंट्स में वेट मैनेज करने से उनके शुगर लेवल ऑटोमेटिकली मैनेज होने लग जाते हैं।
नेक्स्ट जो हमें बेनिफिट देखने को मिलता है berries का वो ये है कि इसके अंदर बहुत ज़्यादा विटामिन प्रेजेंट होते हैं, मिनरल्स प्रेजेंट होते हैं। विटामिन जो हमें स्पेशली मिलता है berries में वो है विटामिन सी, और जो मिनरल्स हमें मिलते हैं वो है मैंगनीज़। अगर आपके बॉडी के अंदर विटामिन सी अच्छी मात्रा में रहता है और मैंगनीज़ अच्छी मात्रा में रहता है तो आपकी जो ओवरऑल इम्यूनिटी है वो बहुत अच्छे से काम करती है। आपका अगर बॉडी का ओवरऑल इम्यूनिटी अच्छे से काम करता है तो आपके बॉडी के जो बाकी भी कोई मेटाबॉलिक डिसऑर्डर हैं तो वो भी ऑटोमेटिकली कहीं ना कहीं डिरेंजमेंट से हट के अपने बॉडी के अंदर एक संतुलन में आने लग जाते हैं। तो अगर आप विटामिन्स सही मात्रा में कंज्यूम करते हैं अपने डाइट में तो वो भी आपके शुगर के लेवल को कम करता है। नेक्स्ट जो और एक और बेनिफिट berries का हमें देखने को मिलता है वो ये है कि उसके अंदर फाइबर का कंटेंट बहुत ज़्यादा होता है। फाइबर अच्छी मात्रा में प्रेजेंट होने की वजह से वो आपको लंबे समय तक सेशिएटेड रखता है। जो हमारे berries हैं, जितने भी जो चार berries मैंने आपको इनिशियली वीडियो में बताए, उन सभी berries के अंदर सॉल्युबल फाइबर हमें अच्छी मात्रा में मिलता है जिसका कि नाम है पेक्टिन। तो अगर आपके डाइट के अंदर फाइबर अच्छी मात्रा में रहता है तो जो फाइबर है वो आपकी गट हेल्थ को बहुत अच्छा रखता है। अगर आपको कॉन्स्टिपेशन है तो उसको भी रिलीव करता है और साथ ही साथ आपके बॉडी के अंदर एकदम से शुगर लेवल को स्पाइक नहीं करता, जिसके वजह से आपके जो शुगर लेवल्स हैं वो बहुत हद तक मैनेज रहते हैं। तो इन्हीं सभी benefits को अग-, देखते हुए अगर आप अपने डाइट के अंदर berries को इंक्लूड करें तो वो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगी, अगर आप डायबिटिक हैं तब भी, और अगर आप नॉन डायबिटिक हैं या फिर आप प्री डायबिटिक हैं तो तब भी आप berries को कंज्यूम कर सकते हैं। ध्यान आपको ये रखना है कि अगर आपको शुगर लेवल जो है वो बहुत ही ज़्यादा हायर साइड पे रहता है तो आप berries के साथ-साथ कोई और भी फ्रूट ज़रूर अपने डाइट में ऐड ऑन करें, यानी कि आपके दिन भर की डाइट में दो fruits और दो वेजिटेबल ज़रूर होने चाहिए। साथ ही साथ जो berries है उसका कंजम्पशन भी आप अप्रॉक्सीमेटली 125 ग्राम से 150 ग्राम्स के बीच में ही रखें। और अगर आप बहुत ज़्यादा कॉन्स्टिपेटेड रहते हैं, आपको सीवियर कॉन्स्टिपेशन है या क्रॉनिक कॉन्स्टिपेशन है, तो उस कंडीशन में आप जामुन बहुत ज़्यादा इस्तेमाल ना करें। वहाँ पे आप उसका जो कंजम्पशन है वो 75 ग्राम्स पर डे तक ही रखें। तो इस प्रकार से अगर आप berries अपने डाइट में ऐड ऑन करेंगे, आपके शुगर लेवल्स जो हैं वो कंट्रोल होने लग जाएंगे। साथ ही साथ जो बाकी की पॉइंट्स जिनके बारे में बात करती हूँ, जैसे कि स्ट्रेस मैनेजमेंट और वाटर का इंटेक, ये भी आपके डाइट में प्रॉपर होना चाहिए। और साथ ही साथ मेडिकेशन जो है उसको आपने भूलना नहीं है। जैसे कि मैंने अपने प्रीवियस वीडियोस में भी बताया है कि कोई भी फूड आइटम किसी मेडिसिन की रिप्लेसमेंट नहीं हो सकता, तो जो अपने मेडिकेशंस हैं उसको आप रेगुलरली कंज्यूम करें और साथ ही साथ अपने डाइट को पूरे तरीके से मैनेज करें। 40 से 45 मिनट्स का वॉक भी आप अपने रूटीन में ऐड ऑन करें। ये सब चीज़ें अगर आप एज अ होल करके चलते हैं तो आपके शुगर लेवल जो हैं वो कहीं ना कहीं कंट्रोल होते आपको नज़र आ जाएंगे। इसके अलावा अगर आपको लग रहा है कि अपने डाइटरी चेंजेस करने के बाद भी, सब कुछ मैनेजमेंट करने के बावजूद भी आपके शुगर लेवल्स कंट्रोल में नहीं आ रहे हैं, तो आप हमारी टीम से संपर्क कर सकते हैं, नीचे दिए गए नंबर पर भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। हमारी टीम पूरी हेल्प करेगी आपको डायबिटीज़ से छुटकारा दिलाने में। जल्द मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।